तो बजट के बाद की डिकोडिंग हमारी पूरी टीम आपके लिए कर रही है। चलिए बीएफएसआई सेक्टर, डिजिटल बैंक और क्रिप्टो, यानी कि ये पूरे फाइनेंशियल सेक्टर में कुछ बहुत बड़े, कुछ बहुत अहम ऐलान हुए हैं। इसकी पूरी डिटेल देवांशी से जानते हैं। देवांशी, जरा बताइए, क्रिप्टो को लेकर, बैंकिंग स्पेस को लेकर कुछ बड़े ही इंटरेस्टिंग ऐलान हुए हैं, तो क्या हुआ है और इसका क्या मायने हैं, जरा बताइए।
बिल्कुल नेहा, आप देखिए इस बार के बजट में क्रिप्टो या वर्चुअल डिजिटल असेट्स को लेके कोई भी जो महत्वपूर्ण जिस तरह से अनाउंसमेंट्स आते हुए दिखे वो एकदम सरप्राइजिंग थे। इनफैक्ट पॉजिटिव सरप्राइज होता हुआ दिखा, क्योंकि क्रिप्टो को लेके बहुत ज्यादा अनसर्टेनिटी थी। लेकिन अब आप देखिए एक डिजिटल करेंसी लॉन्च करने की बात हुई है 2023 में आरबीआई की तरफ से ये जो डिजिटल करेंसी है वो लॉन्च होती हुई दिखेगी। यही नहीं, जो आपके पास वर्चुअल डिजिटल असेट्स होंगे, यानी कि इसमें क्रिप्टो भी आ जाते हैं, उस पर थर्टी परसेंट तक का टैक्स लगेगा। तो बैन जो होने वाली बात थी वो अब हट चुकी है, तीस परसेंट तक के टैक्स लगेंगे। जब भी आप खरीदते हो तो वन परसेंट का टीडीएस लगेगा। तो ये कुछ बड़े अनाउंसमेंट्स क्रिप्टो को लेके थे कि बैन होता हुआ नहीं दिखा और डिजिटल करेंसी भी लॉन्च हो जाएगी। डिजिटल बैंक्स, आप देखिए इस बार के बजट में डिजिटल पर बहुत ज्यादा फोकस होता हुआ दिखा था। जितनी भी चीजें हैं उनको डिजिटली करनी ये काफी ज्यादा पसंद आती हुई दिख रही थी। डिजिटल इकोनॉमी को बढ़ावा देने पर पूरा पूरा फोकस था और डिजिटल बैंक्स या जो पेमेंट बैंक्स हैं उनके लिए एक पॉजिटिव अनाउंसमेंट्स आते हुए दिखे। पचहत्तर डिस्ट्रिक्ट्स हैं जहां पे ऑलमोस्ट 75 डिजिटल जो बैंक्स हैं वो सेटअप करने की बात होती हुई दिख रही है। जो नए स्टार्टअप्स हैं उनको मदद मिलती हुई दिखेगी, उनको बढ़ावा मिलता हुआ दिखेगा, जो कि काफी पॉजिटिव है। अब आते हैं ओवरऑल बैंकिंग सेक्टर के लिए, तो कोई बहुत बड़े अनाउंसमेंट्स आते हुए नहीं दिखे हैं बैंकिंग सेक्टर के लिए। आप देखिए जितने भी एनपीएज हैं उसको बहुत ज्यादा फास्ट फॉरवर्ड करने की बात होती हुई दिख रही है। इसके साथ ही जो आईबीसी है उसमें कुछ बदलाव होते हुए दिखेंगे ताकि इनकी जो रेजोल्यूशंस हैं वो जल्द से जल्द हो पाए, बैंक को जल्द से जल्द पैसे मिलेंगे उनके, और ये काफी पॉजिटिव है। और दूसरी बात, जो वॉलंटरी कंपनी बंद करने की या वॉलंटरी वाइंड अप करने की बात है उसमें भी अब थोड़ी सी जल्दी होती हुई दिखेगी। ये भी एक का, काफी पॉजिटिव है बैंक्स के लिए जिनसे उन्होंने लोन लेके रखा है। इसके साथ ही जो पोस्ट ऑफिस की पोस्ट ऑफिस के लिए आता हुआ दिखा है फाइनेंशियल इंक्लूजन के लिए, वो थोड़ा सा पॉजिटिव है। जितने भी पोस्ट ऑफिस हैं उनको कोर बैंकिंग सिस्टम से अब जोड़ने की बात होती हुई दिख रही है। करीब 1.5 लाख पोस्ट ऑफिस हैं जिनको ऑनलाइन जोड़ेंगे। इसके साथ ही E L C E E C L C L G S scheme जो है, माफ कीजिएगा, ये जो स्कीम है उसको बढ़ावा देने की बात होती हुई दिख रही है, क्योंकि एमएसएमई को काफी सपोर्ट मिलता हुआ दिखेगा। इसका जो ओवरऑल क्वांटम है वो भी बढ़ा दिया गया है, जो कि काफी पॉजिटिव है। और एक और जो पॉजिटिव बात आती हुई दिखी स्पेशली बंधन बैंक जैसे के लिए, क्योंकि नॉर्थ ईस्ट में अब ओवरऑल जो है वो पैसे ज्यादा एलोकेशन, जो एलोकेशन है वो बढ़ाते हुए दिखेंगे, तो इसका फायदा मिलता हुआ दिखेगा बंधन बैंक जैसी कंपनीज को। लेकिन इन ऑल एमएसएमईज हैं जिनको फोकस में लाया गया है, डिजिटल पेमेंट बैंक्स को फायदा मिलता हुआ दिखेगा और क्रिप्टो के लिए भी ये पॉजिटिव खबर आती हुई दिखी है। इंश्योरेंस के लिए जो श्योरिटी बॉन्ड्स लाए गए हैं वो ओवरऑल पॉजिटिव है, तो इस पर भी आपको फोकस करना है। इंश्योरेंस कंपनीज फोकस में रह सकती हैं।
ओके, तो हम ऑल इन ऑल कह सकते हैं कि पूरे फाइनेंशियल सेक्टर के लिए कुछ बहुत अहम और कुछ अच्छे ऐलान इस बजट में हुए हैं।